नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विमल सिंह, Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। SUPERTET 2022 के लिए COMPLETE COURSE हम आपको करा रहे हैं, तो इससे पहले साइंस का पूरा कोर्स करा चुके हैं, अलग से प्लेलिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट में मिल जाएगी। एसएसटी के अंतर्गत पूरा कोर्स करा रहे हैं, तो क्लास नंबर 24 के अंतर्गत आज हम वनों के प्रकार देखेंगे, उसमें सदाबहार, पर्णपाती, कांटेदार, डेल्टाई, ये सभी टाइप्स देखेंगे और कुछ प्रश्नों की भी प्रैक्टिस करेंगे। इससे पहले क्लास नंबर 23 में इससे पहले वाला टॉपिक देखा था जिसमें महासागरीय जलधाराएं हमने मैप में देखी थी। साइड में बटन पिछला वाला वीडियो आपको मिल जाएगा और प्रश्नों की भी प्रैक्टिस हमने की थी। तो यहाँ तक हम चीजें देख चुके हैं महासागर के अंतर्गत सारी चीजें, और इसकी भी एसएसटी की भी अलग से प्लेलिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आज हमारा चैप्टर है जीव और प्राकृतिक संपदा, और उसके अंतर्गत अंतर्गत वन हम जो है वो यहाँ पर देखेंगे। तो प्राकृतिक वनस्पति पहले थोड़ा सा अगर जान लें तो प्राकृतिक वनस्पति का अर्थ क्या होता है कि वनस्पति का वह भाग जो मनुष्य की सहायता के बिना अपने आप पैदा होती है और लंबे समय तक उस पर मानवीय प्रभाव जो है वो नहीं पड़ता है, इसे अक्षत वनस्पति का नाम भी दिया जाता है। और भारत में अगर बात करें कौन कौन सी वनस्पतियां पाई जाती हैं, तो सबसे पहला टाइप है उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन। अब देखिए इस चीज को ध्यान दीजिएगा सबसे पहले कि प्रश्न कैसे आते हैं। दो टाइप के यहाँ पर प्रश्न आते हैं, एक ये वर्षा से संबंधित आता है और एक आपका आता है इसके एग्जाम्पल से संबंधित कि इनमें कौन से, या आपसे ऐसे पूछा जाएगा इनमें से उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन में कौन से जो है वो नहीं आते हैं। तो आपको उन दोनों चीजों पर मेन फोकस करना है। इंग्लिश में हम इसको कहते हैं ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट। तो ये वन जो है वो भारत के उन भागों में पाए जाते हैं जहां पर 200 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा होती है और उच्च तापमान लगभग 22 डिग्री सेल्सियस जो है वो पाया जाता है। तो ये आप वर्षा जरूर याद रखिएगा क्योंकि यूपीटेट में एक बार जो है वो पूछी भी गई थी। वृक्षों के पतझड़ का यहाँ पर कोई निश्चित समय नहीं होता, इसलिए जो वन होते हैं वो साल भर हरे भरे जो है वो लगते हैं और इसी कारण से इनको सदाबहार वन जो है वो कहा जाता है। तो क्लियर आपको समझ में आया कि सदाबहार जो है वो सदाबहार उसमें बनी रहे उसी नाम से है, तो क्यों कहा जाता है ये इसका रीजन हो जाएगा। अब सबसे मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट कि ये जो वन है उसमें सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है। यहां से क्वेश्चन ईवीएस में बहुत बार पूछा गया है कि किस प्रकार के वनों में सबसे ज्यादा या सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है, तो आप कहेंगे उष्णकटिबंधीय सदाबहार वनों में जो है वो पाई जाती है। तो इन वनों में सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है, इस पॉइंट को भी आपको ध्यान रखना है। आगे बात करते हैं तो ये वन जो है वो पश्चिमी घाट के पश्चिमी ढाल, लक्षद्वीप, अंडमान निकोबार द्वीप समूह, मेघालय, मणिपुर, त्रिपुरा और असम के जो ऊपरी भाग हैं और तमिलनाडु जो है उसके तट तक जो है वो सीमित है। तो जितने आप यहाँ पर राज्य और केंद्र शासित प्रदेश देख रहे हैं इनको भी आपको पता होना चाहिए कि जो है ये कहाँ कहाँ फैले हुए हैं। और दूसरी चीज यहाँ पर इंपॉर्टेंट सबसे है जो स्टार्टिंग में मैंने आपको बताई कि इनमें कौन-कौन से वन आते हैं, यहां से क्वेश्चन पूछा जाता है। तो इन वनों में व्यापारिक महत्व के वृक्ष जैसे कि आपका एबोनी आता है जिसको आबनूस कहते हैं, महोगनी आता है, रोजवुड आता है, रबड़ आता है और सिनकोना भी जो है वो आता है। तो इसकी एक छोटी सी ट्रिक आप जो है वो याद रख सकते हैं, और ट्रिक आपकी क्या है, आमरस, ये जो है आपकी ट्रिक है।
ये आपकी ट्रिक है। जो ए यहाँ पर लिखा हुआ है इससे क्या हो जाएगा, आपका एबोनी हो जाएगा। दूसरा वाला जो आप ए देख रहे हैं इसको आपको नहीं लिखना है, जब आम लिखते हैं तो ए ए एम लिखते हैं, तो इस चीज को ध्यान रखिएगा। ए से आपका एबोनी, फिर दूसरा वाला जो एम है इससे महोगनी हो जाएगा। आर से दो चीजें हैं, रोजवुड भी है आर से और रबड़ भी आपका आर से, और एस से क्या है आपका सिनकोना है। तो आम रस आप छोटी सी ट्रिक है, इसको याद रख सकते हैं। और एक और ट्रिक है इसकी, अच्छा वो रहने दीजिए, एक ही काफी है क्योंकि फिर ज्यादा कंफ्यूज होगा, तो ये आप याद रख सकते हैं। ये इसके जो है वो एग्जाम्पल है, तो इनको जरूर रट के रखिएगा। मैंने आपको पहले ही कहा क्वेश्चन बनते हैं तो यहाँ से बनते हैं, वर्षा से पूछे जा चुके हैं, और ये अगर स्थिति आपको पता होगी तो कोई भी आपका राज्य से क्वेश्चन आएगा तो आपको क्लियर पता होगा कहाँ कहाँ उनकी स्थिति है। दूसरे की बात करते हैं, दूसरा आपका है उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन। पहले वाले थे सदाबहार, नाम से ही क्लियर था, हमेशा उसमें बहार बनी रहती है, और पर्णपाती में नाम ही में है पर्णपाती यानी पत्ते जिनके जो है वो गिर रहे हैं। तो ट्रॉपिकल डिसेडुअस फॉरेस्ट जो है हम पढ़ेंगे, ये भारत में सबसे बड़े भाग में फैले हुए वन है जो कि 100 से 200 सेंटीमीटर वर्षा वाले क्षेत्र में पाए जाते हैं। तो ये वर्षा आपको जरूर से जरूर जो है वो याद रखनी है, 100 से 200 सेंटीमीटर वर्षा वाले क्षेत्रों में पाए जाते हैं पर्णपाती वन। इन वनों में शुष्क ग्रीष्म ऋतु में 6 से 8 सप्ताह के लिए अपनी पत्तियां जो है ये गिरा देते हैं और इसी कारण से इन्हें पतझड़ वाले वन जो है वो कहते हैं। तो कारण आपको समझ में आया कि ये ऐसा करते हैं इसी कारण से। अब ये वन हिमालय के जो है वो गिरिपथ जो प्रदेश है उनमें, जैसे झारखंड हो गया, पश्चिम उड़ीसा में पाए जाते हैं, छत्तीसगढ़ में पाए जाते हैं, पश्चिमी घाट में पाए जाते हैं, और पश्चिमी घाट में कहा उनके जो पूर्वी ढाल है उनमें जो है वो पाए जाते हैं। तो ये जो है इनकी स्थिति जो है वो हो गई कि कहाँ कहाँ जो है ये पाए जाते हैं। अब इनमें कौन कौन से वृक्ष आते हैं, तो जिसमें आपका सागवान आता है, इसमें आपका बांस आता है, इसमें आपका साल आता है, इसमें आपका शीशम आता है, इसमें चंदन आता है, इसमें कुसुम आता है, इसमें अर्जुन आता है, इसमें आपका साखू आता है, इसमें हरड़ बहेड़ा आता है और सहतूत आता है। यहाँ पर जो हरड़ बहेड़ा है वो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, साखू इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, अर्जुन इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, कुसुम इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बाकी सभी आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जिसमें सागवान, बांस, साल, शीशम, चंदन और सहतूत, ये तो आपको हर हाल में रटे होने चाहिए, क्योंकि ये जब भी प्रश्न बनते हैं तो ये ऑप्शन में जरूर आपको देखने को मिलते हैं। बाकी पता अगर आपको सारी चीजें हैं कि ऐसा नहीं कि अब ये आपका साखू पूछा नहीं गया तो पूछा नहीं जा सकता, पूछा कुछ भी जा सकता है, पर अगर याद करने का जो क्रम है वो आपको पता होना चाहिए कि जो सबसे पहले मेन चीज है उनको याद कीजिए, फिर जो बाकी बची चीजें उनको याद कीजिए। तो ये आपके किसके सबके उदाहरण हो गए, तो ये आपके उदाहरण है पर्णपाती वनों के। पूछा ऐसे क्वेश्चन जाएगा कि पर्णपाती वनों में जो वर्षा है कितने सेंटीमीटर होती है, ऑप्शन में पाँच सौ पचास से सौ, सौ से डेढ़ सौ, डेढ़ सौ से सौ, या कुछ भी ऑप्शन दे सकता है, तो सौ से दो सौ होती है, ये पता होना चाहिए। और इनमें से कौन सा वृक्ष जो है वो पर्णपाती वनों में नहीं आता है, इस तरीके से भी क्वेश्चन बन सकता है। फिर बात करते हैं उष्णकटिबंधीय घास के मैदान की। तो ये जो घास के मैदान होते हैं, यहाँ पर अगर वर्षा की बात करें तो 50 से 100 सेंटीमीटर वर्षा वाले शुष्क मैदानी भागों में जो है ये पाए जाते हैं। इस प्रकार की जो वनस्पति है वो आपकी कर्नाटक हो गया, आंध्र प्रदेश हो गया, मध्य प्रदेश हो गया, छत्तीसगढ़ के जो पठारी भाग हो गया, इन सभी जगह जो है वो पाई जाती है उष्णकटिबंधीय घास के जो मैदान है। तो ये इतनी चीजें आपको याद रखनी है। फिर बात करते हैं शुष्क मरुस्थलीय कांटेदार वनस्पति, जिसको हम एरिड थॉर्नी वेजिटेशन जो है वो कहते हैं। जिन क्षेत्रों में 50 सेंटीमीटर से जो है वो कम वर्षा जो है होती है, वहां इस प्रकार की वनस्पति जो है वो पाई जाती है। तो ये वर्षा आप देख रहे हैं जैसे जैसे हम आगे बढ़ रहे हैं धीरे धीरे कम होती जा रही है। अगर थोड़ा सा आप फोकस करेंगे तो सबसे पहले जो हमने देखा उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन, यहाँ पर आपकी सबसे ज्यादा वर्षा थी 200 सेंटीमीटर से अधिक थी। फिर और जब हम बढ़े पर्णपाती वन, तो यहाँ पर आपकी जो वर्षा थी वो 100 से 200 रह गई, पहले 200 से ज्यादा फिर 100 से 200, तो हम क्रम घटते हुए क्रम में आ रहे हैं। और फिर अगर आप देखेंगे आगे हमने देखा घास के मैदान, तो यहाँ पर उष्णकटिबंधीय घास के मैदान में 50 से 100 ही सेंटीमीटर वर्षा होती है। और अगर आप देखेंगे यहाँ शुष्क, शुष्क जो मरुस्थली कांटेदार वनस्पति है, तो यहाँ पर 50 सेंटीमीटर से भी कम वर्षा। नाम में ही है कांटेदार वनस्पति, तो आप देखेंगे जो आपके राजस्थान वाले इलाके हैं जहां पर ज्यादा वर्षा नहीं होती है, वहीं पर कांटेदार वनस्पति देखने को मिलती है और वहीं पर आपकी जो वर्षा है सबसे कम होगी। तो 50 सेंटीमीटर से कम वर्षा होती है और इस प्रकार की वनस्पति वहां पर पाई जाती है। इन वन जो भाग है उनके वन छोटे-छोटे वृक्षों की जो है वो कटीली झाड़ियों के रूप में जो है वो होते हैं। और कटीली झाड़ियों का एक कारण ये भी होता है कि जो आप देखते हैं वाष्पोत्सर्जन की दर होती है ना, वो आपकी कम हो जाती है, क्योंकि आपका वहां पर पानी तो उसे मिलेगा नहीं, तो वो सरवाइव कैसे करेंगे, तो इसलिए वहां के जो वृक्ष होते हैं उनकी कटीली झाड़ियां जो है आपको देखने को मिलती हैं। भारत में ये वन कहाँ कहाँ देखने को मिलता है, तो देखिए सबसे पहले ही लिखा हुआ है राजस्थान। आप जानते हैं वो इलाका इस प्रकार से है कि वहां पर आपको रेगिस्तान वगैरह देखने को मिलते हैं। गुजरात हो गया, छत्तीसगढ़ हो गया, यूपी भी आप देख रहे हैं इसमें आ रहा है, हरियाणा के अर्ध शुष्क भाग भी जो है इसमें आ रहे हैं, तो ये आप स्थिति याद रख सकते हैं। यहाँ के प्रमुख वृक्ष में आपका अकासिया हो गया, खजूर हो गया, यूफोरबिया हो गया, नागफनी आपका बहुत पूछा जाता है, नागफनी कैक्टस, खेजड़ा आपका, खेजड़ी आपने सीटेट में भी पढ़ा होगा, वही आपका ये है, बेर हो गया, रोहिड़ा हो गया, करील हो गया, रीठा हो गया, तो ये सब आपको जो है वो पता होना चाहिए कि कौन कौन से जो है आपके इसमें आते हैं। लास्ट आपका जो इसमें टाइप है वो आपका है डेल्टाई वन, और इसके बाद डेल्टाई वन के बाद हम प्रश्नों की प्रैक्टिस करेंगे। साथ ही साथ वीडियो सभी लोग लाइक अवश्य करते रहिएगा, सारी मेहनत हम आपके लिए जो कर रहे हैं आपके एक लाइक से हमें मोटिवेशन मिलता रहे। इसी प्रकार अच्छे अच्छे पॉइंट, अच्छे अच्छे प्रश्न हम प्रैक्टिस करते रहें। तो डेल्टाई वन, मैंग्रोव वन, जिसको हम डेल्टाइक फॉरेस्ट कहते हैं, ये वनस्पति जो तटवर्ती क्षेत्र होते हैं उनमें जहां ज्वार भाटा आते हैं उनकी सबसे महत्वपूर्ण वनस्पति जो है वो ये होती है। घने मैंग्रोव जो है प्रकार की वनस्पति है जिसमें पौधों की जो जड़ें होती हैं वो पानी में डूबी रहती हैं। ये आप इसकी विशेषता जो है वो याद रख सकते हैं। अब यहाँ पर लास्ट में ये भी क्लियर किया गया है, जैसे आपका गंगा, ब्रह्मपुत्र, महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी नदियां, इनके डेल्टा भाग में ये वनस्पति जो है आपको प्रमुख रूप से देखने को जो है वो मिलती हैं। तो ये आप याद रख सकते हैं, गंगा, ब्रह्मपुत्र, महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी नदियों के नाम। तो इन नदियों के डेल्टा भाग में ये वनस्पति आपको देखने को मिलती है जिसका नाम है मैंग्रोव वन। गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा में आपके सुंदरी वृक्ष सबसे ज्यादा पाए जाते हैं और इसी कारण से यहाँ पर आपको सुंदरवन का डेल्टा देखने को मिलता है, ये चीज मैंने आपको बताई है। और ये क्षेत्र रॉयल बंगाल टाइगर के लिए भी प्रसिद्ध है, ये भी चीज मैंने आपको बताई है। अब बात करें इसमें वन कौन कौन से आते हैं, तो आपका ताड़ का वन आता है, कैसुरीना का वन आता है, नारियल का आता है, केवड़ा का आता है, एंगोर के वृक्ष आते हैं। तो ये वनों के नाम भी आपको याद रखने होंगे ताकि यहाँ से कोई क्वेश्चन आए तो आप जो है वो कर ले जाएं। अब जो हम प्रश्न देखेंगे एक्चुअल में जो चीजें हमने पढ़ी उस पर बेस्ड ना हो करके इस चैप्टर पर बेस्ड होंगे, क्योंकि इस चैप्टर में आपका जो ईवीएस पोर्शन है लगभग उस तरीके के प्रश्न आपको देखने को मिलते हैं, उसी टाइप से हम प्रश्नों को देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं प्रश्न एक से। सबसे पहला प्रश्न आपका है कि भारत में जो वृक्षारोपण उत्सव है जिसे वन महोत्सव के नाम से जाना जाता है उसके जन्मदाता जो है वो कौन है। टोटल प्रश्नों की संख्या यहाँ पर हम 19 देखेंगे क्योंकि 20 वाला प्रश्न हम आपसे भी जो है वो पूछेंगे। तो बताइए महात्मा गांधी, विनोबा भावे, के एम मुंशी, जवाहरलाल नेहरू, कौन सा जो है इनमें से सही होगा। वन महोत्सव के नाम से जो है वो जाना जाता है, तो वो आपको बताना है। आंसर की बात करते हैं तो के एम मुंशी जो है यहाँ पर ऑप्शन सी वाला जो है वो सही होगा। भारत सरकार के द्वारा जो वृक्षारोपण है उसको प्रोत्साहन जो है वो प्रदान करने के लिए आपको देखने को मिलता है वन महोत्सव। और वन महोत्सव की अगर बात करें आपका कब मनाया जाता है, तो जो जुलाई माह है उसका जो फर्स्ट वीक होता है इसमें आपको देखने को जो है वो मिलता है। पहला जो सप्ताह होता है इसको वन महोत्सव के रूप में मनाया जाता है। और इसका सूत्रपात किसने किया था, तो कृषि मंत्री थे कन्हैया लाल मणिकलाल मुंशी, उन्हीं का नाम है के एम मुंशी। तो यह जो के है आप देख रहे हैं इसकी फुल फॉर्म क्या है, कन्हैया लाल, एम से क्या है मणिकलाल और मुंशी। तो ये आपका जो है वो सही हो जाएगा, इन्होंने इसका सूत्रपात जो है वो दिया था और यही आपका आंसर सही होगा। इसी के जन्मदाता के रूप में ये जाने जाते हैं। दूसरा प्रश्न है राष्ट्रीय पर्यावरण शोध संस्थान जो है वो कहां पर स्थित है? भोपाल में है, नागपुर में है, या फिर देहरादून में है, या फिर जोधपुर में है? बताइए इनमें से कौन सा जो है वो सही होगा। और जो ये नीरी लिखा हुआ है ना, ये यहाँ पर आपका एक ई एक्स्ट्रा और लगता है, इस चीज को ध्यान रखिएगा, N double E R I होता है। तो फुल फॉर्म क्या होती है नीरी की? एन जो होता है इससे होता है आपका नेशनल, एक जो आपका ई होता है इस वाले ई से होता है आपका एनवायरमेंटल, दूसरा वाला जो ई होता है इससे आपका होता है इंजीनियरिंग, are जो होता है इससे आपका होता है रिसर्च, और आई जो होता है इससे होता है आपका इंस्टीट्यूट। तो ये इसकी फुल फॉर्म होती है। प्रश्न पूछा गया है इसका शोध संस्थान स्थित कहां पर है, तो ये आपका जो है वो नागपुर में जो है वो स्थित है। ना से नीरी ना से नागपुर, ऐसे आप थोड़ा सा जोड़ सकते हैं। और राष्ट्रीय पर्यावरण शोध संस्थान की स्थापना कब हुई थी, तो आप याद रख सकते हैं 1974 जो है आपका स्थापना जो है वो हुई थी। कहाँ हुई थी? नागपुर में। नागपुर कहाँ आता है? तो आपका महाराष्ट्र में जो है वो आता है। इसका उद्देश्य क्या है? सरकार को पर्यावरण विज्ञान और शोध से संबंधित सुझाव देना। तो इस मेन चीज आप यहाँ पर याद रख सकते हैं, सुझाव देना इसका काम है, क्योंकि पर्यावरण से तो लगभग सभी संबंधित हैं। जब नाम में ही आपको पर्यावरण देखने को मिल रहा है तो ये तो आपको समझ में आ जाएगा, पर ये काम क्या करता है, तो सुझाव देने का काम करता है। तीसरा प्रश्न कह रहा है भारत में वन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? दिल्ली में, भोपाल में, देहरादून में, लखनऊ में। बताइए इनमें से कौन सा जो है वो सही होगा। आंसर की बात करते हैं इन चारों में से, तो वन अनुसंधान संस्थान आपका देहरादून में जो है वो स्थित है। देहरादून कहाँ पर पड़ता है? तो उत्तराखंड में जो है वो पड़ता है। तो उत्तराखंड देहरादून में जो है भारतीय वन अनुसंधान संस्थान जो है वो स्थित है। अगला प्रश्न चौथा कह रहा है भारतीय वन सर्वेक्षण विभाग का मुख्यालय जो है वो कहाँ पर है? नई दिल्ली, देहरादून, नागपुर, भोपाल। बताइए इनमें से कौन सा जो है वो सही होगा। वन सर्वेक्षण विभाग का मुख्यालय अगर आपसे पूछा जाए वन अनुसंधान संस्थान तो आपका ये देहरादून में है। अगर आपसे पूछा जाए वन सर्वेक्षण विभाग तो वो भी आपका देहरादून में ही है। तो यहाँ पर भी ऑप्शन देहरादून उत्तराखंड ही जो है वो सही होगा। देहरादून उत्तराखंड में भी भारत भारतीय वन सर्वेक्षण विभाग जो है उसका मुख्यालय है। पांचवा प्रश्न आपका कह रहा है कि केंद्र सरकार के द्वारा दी गई जो वन नीति है उसकी घोषणा किस वर्ष जो है वो की गई थी? 1970, 1981, 1988 या 1991। बताइए इनमें से कौन सा जो है वो सही होगा। तो ऑप्शन एबीसीडी में से आंसर की बात करते हैं, आपका ऑप्शन 1988 ईस्वी जो है आपका ऑप्शन सी वाला जो है वो सही होगा। केंद्र सरकार द्वारा जो वन नीति है ये आपकी 1952 को वर्ष 1988 में संशोधित जो है वो कर दी गई थी और नई वन नीति बना दी गई थी। प्रश्न में वर्ड लिखा हुआ है नई वन नीति, इस चीज को यहाँ पर ध्यान दीजिए। तो ये आपका ऑप्शन यहाँ पर जो है वो सही होगा। ये 1952 जो है वो लिखा हुआ है, क्योंकि 1952 की थी नीति, उसको 1988 में संशोधित कर दिया गया था, तो नई वन नीति बना दी गई। छठा प्रश्न, राष्ट्रीय वन नीति के अनुसार पर्यावरण की दृष्टि से देश के कम से कम कितने परसेंट क्षेत्र पर वनों का आवरण जो है वो आवश्यक है? 23, 25, 33 या 40, 4% यहाँ पर दे रखे हैं। बताना है आपको इनमें से कौन सा जो है वो सही होगा। राष्ट्रीय वन नीति के अनुसार पर्यावरण की दृष्टि से देश के कम से कम कितने परसेंट क्षेत्र पर वनों का आवरण आवश्यक है? आंसर की बात करते हैं इन चारों में से, तो 33% आपका ऑप्शन यहाँ पर जो है वो सही होगा, जो कि संपूर्ण देश का कम से कम 33% भाग जो है इस पर वनों का आवरण होना चाहिए, ऐसा राष्ट्रीय वन नीति के अनुसार जो है वो बताया गया है। इसके अलावा कुछ और भी स्थान के स्पेसिफिक जो है वो भी बताए गए हैं, जैसे राष्ट्रीय वन नीति ने कहा है कि पर्यावरण की दृष्टि से देश के जो पहाड़ी क्षेत्र होते हैं उनमें अगर परसेंटेज की बात करें तब आपका क्या होगा, तो पहाड़ी क्षेत्रों का जो परसेंटेज होगा वो आपका लगभग 60% जो है वो देना चाहिए। मैदानी क्षेत्रों की अगर बात करें तो मैदानी जो क्षेत्र हैं इनका लगभग 20% जो है वो भाग होना चाहिए, पर संपूर्ण देश की बात करें तो 33%। अगला देखते हैं प्रश्न नंबर 7, उत्तर प्रदेश में तेल शोधक कारखाना जो है वो है लखनऊ, मथुरा, आगरा, झांसी। बताइए इनमें से कौन सा जो है वो सही होगा। तेल शोधक कारखाना जो है वो इनमें से कहाँ है? आंसर की बात करते हैं इन चारों में से, तो आपका बी वाला ऑप्शन यहाँ पर मथुरा जो है वो सही होगा। उत्तर प्रदेश में तेल शोधक कारखाना आपका मथुरा में जो है वो स्थित है। अगला देखते हैं आपका प्रश्न नंबर 8 कि भारत में पहला सौर ऊर्जा पावर हाउस स्थापित किया गया है।
तो बताइए इन चारों में से कौन सा सही होगा? राजस्थान, मेघालय, लद्दाख या फिर असम? भारत ने पहला सौर ऊर्जा पावर हाउस कहाँ स्थापित किया गया? आंसर की बात करते हैं इन चारों में से, तो लद्दाख आपका ऑप्शन यहाँ पर जो है वो सी वाला जो है वो सही होगा, लद्दाख में स्थापित किया गया है। अगला प्रश्न नौ कह रहा है कि नलकूपों के द्वारा सर्वाधिक जो सिंचाई है वो किस प्रदेश में जो है वो होती है? मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, पंजाब या फिर आंध्र प्रदेश? बताइए इनमें से कौन सा जो है वो आपका सही होगा। नलकूपों के द्वारा सर्वाधिक जो सिंचाई है वो किस प्रदेश में जो है वो होती है? आंसर की बात करते हैं इन चारों ऑप्शन में से, तो आपका ऑप्शन बी वाला यानी कि यूपी जो है वो सही होगा, उत्तर प्रदेश आपका जो है वो सही होगा। नलकूपों के द्वारा सर्वाधिक जो सिंचाई है वो आपका उत्तर प्रदेश में जो है वो होती है। अगला प्रश्न आपका दसवां कह रहा है कि नरौरा परमाणु केंद्र जो है वो कहाँ स्थित है? उत्तर प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश या फिर आंध्र प्रदेश? बताइए इनमें से कौन सा जो है वो सही होगा। आंसर की बात करते हैं इन चारों में से, तो नरौरा परमाणु केंद्र जो है आपका यूपी में जो है वो स्थित है, उत्तर प्रदेश आपका सही होगा। और उत्तर प्रदेश के अंतर्गत जो बुलंदशहर है वो आपका आता है जिला, बुलंदशहर जो जिला है इसमें जो है आपका गंगा नदी के किनारे आपका नरौरा नामक स्थान है, जहां पर आपका नरौरा परमाणु केंद्र जो है वो स्थित है। प्रश्न नंबर ग्यारह कह रहा है पृथ्वी के ऊपरी सतह को क्या कहते हैं? जल संपदा, मृदा संपदा, वन संपदा, वायु संपदा। बताइए इनमें से कौन सा जो है वो सही होगा। पृथ्वी के ऊपरी सतह को जो है वो किस नाम से जाना जाता है? आंसर की बात करते हैं इन चारों में से, तो आपका मृदा संपदा जो है ऑप्शन बी वाला जो है वो सही होगा। पृथ्वी की जो ऊपरी सतह होती है ना उसको हम कहते हैं मृदा संपदा या मिट्टी कह लीजिए, तो बात एक ही है, तो ये आपका जो है वो सही होगा। अगला देखते हैं प्रश्न नंबर बारह, जल संसाधनों में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? दूसरा, चौथा, तीसरा या पहला? बताइए इनमें से कौन सा जो है वो सही होगा। जल संसाधनों में भारत का विश्व में तीसरा जो है वो स्थान है, सी वाला आपका ऑप्शन यहाँ पर जो है वो सही होगा। और सब प्रश्न आपके आसान से, इसलिए हम थोड़ा कम समय लेते हुए सभी आंसर आपको बता रहे हैं। तेरह प्रश्न कह रहा है कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस, ये सभी आपको बताना है। जीवाश्म ईंधन में आते हैं, कृत्रिम ईंधन में आते हैं, दोनों में आते हैं या फिर इनमें से कोई नहीं। तो बताइए कौन सा इनमें से जो है वो सही होगा। कोयला, पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस जो है वो इनमें से किसमें आते हैं? आंसर की बात करते हैं इन चारों में से, तो आपका ऑप्शन यहाँ पर जीवाश्म ईंधन जो है इसमें जो है वो आते हैं, ए वाला आपका ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही होगा। अगला प्रश्न देखते हैं, लोहा, कोयला, तांबा, पत्थर आदि के अंतर्गत जो है वो आते हैं जल संपदा, खनिज संपदा, मृदा संपदा या फिर सभी। तो बताइए इनमें से कौन सा जो है वो सही होगा। आंसर की बात करते हैं इन चारों ऑप्शन में से, तो आपका ये सभी खनिज में आते हैं, तो खनिज संपदा आपका ऑप्शन यहाँ पर जो है वो सही हो जाएगा। अगला प्रश्न पंद्रह कह रहा है प्राकृतिक संपदा जो है वो क्या है? जल संपदा है, वायु संपदा है, मृदा संपदा है या फिर सभी है। तो प्राकृतिक जो है, जो कि प्राकृतिक ही नेचुरल हो, सीधा सा है, तो आपका ये चारों ही आ जाएंगे, यानी तीनों ही आ जाएंगे, जल भी, वायु भी, मृदा भी। तो आंसर आपका यहाँ पर उपरोक्त सभी जो है आपका बिल्कुल सही होगा। इसके अलावा मृदा संपदा के अलावा वन वाला भी इसमें आ सकता है, क्योंकि वन भी आपका प्राकृतिक में आता है।
ये भी आप कह सकते हैं। अगला देखते हैं आपका सोलह नंबर प्रश्न, भारत का कौन सा राष्ट्रीय उद्यान हंगुल मृग के लिए जो है वो प्रसिद्ध है? मानस, जल्दपाड़ा, दाचीग्राम, इंद्रावती, बताइए कौन सा इनमें से सही होगा। आंसर की बात करते हैं इन चारों में से, तो आपका दाचीग्राम जो है वो सही होगा। दाचीग्राम ये जो है आपका कहाँ का है? तो ये जम्मू कश्मीर का है। और दाचीग्राम जो है ये आपका राष्ट्रीय उद्यान जो है ये हंगुल मृग जो है इसके लिए जो है वो प्रसिद्ध है। तो ये आपका सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न सत्रह कह रहा है कि एक सींग गैंडे के लिए प्रसिद्ध काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान जो है वो स्थित है। बिहार, मध्य प्रदेश, असम या पश्चिम बंगाल, कौन सा इनमें से जो है वो सही होगा? आंसर की बात करते हैं इन चारों में से, तो ये क्वेश्चन बहुत रिपीट होता है। असम जो है आपका सही होगा। एक सींग गैंडे के लिए प्रसिद्ध जो है आपका काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान, तो ये आपका असम जो है उसमें जो है वो स्थित है। अगला देखते हैं आपका अट्ठारह प्रश्न, सेकंड लास्ट होगा। हमारे देश का राष्ट्रीय पशु कौन सा है? बाघ, शेर, हिरण या हाथी? आसान सा प्रश्न है, बताइए कौन सा जो है वो सही होगा। आंसर की बात करते हैं इन चारों में से, तो आप सभी जानते हैं बाघ आपका जो है सही होगा। हमारे देश का राष्ट्रीय पशु क्या है? बाघ है। और 1972 जो है इसमें बाघ को राष्ट्रीय पशु जो है वो घोषित किया गया था। 1973 जो है इसमें जो बाघों का संवर्धन है उसके उद्देश्य से बाघ परियोजना जो है वो स्टार्ट की गई थी। अगला और इस वीडियो का लास्ट प्रश्न देखते हैं, इसके बाद एक प्रश्न हम आपसे भी पूछेंगे। इसके अलावा चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके अवश्य जुड़ जाइएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर जो है वो करते रहिएगा। और टेलीग्राम चैनल से जो भी ना जुड़े हो Balaji Study Adda सर्च करके जुड़ सकते हैं। आपकी जो यूपी टेट की ऑफिशियल आंसर की जो है वो आ गई है, जिसको मैंने टेलीग्राम चैनल पर भेज दिया है, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। और बाकी करंट अफेयर से रिलेटेड जो भी अपडेट होते हैं हम वहीं आपको प्रोवाइड कराते हैं, तो वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं, देख सकते हैं। उन्नीस प्रश्न है, भारत में एशियाई शेर कहाँ पाए जाते हैं? एमपी, यूपी, महाराष्ट्र या गुजरात, कौन सा इनमें से सही होगा? एशियाई शेर कहाँ जो है वो पाए जाते हैं? आंसर की बात करते हैं इन चारों में से, तो आपका ऑप्शन यहाँ पर गुजरात जो है वो सही होगा। एशियाई शेर जो है वो केवल गुजरात के जो गिर जंगल हैं उनमें जो है वो पाए जाते हैं, तो बस आपका डी वाला ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही होगा। सभी प्रश्न हमारे समाप्त। अब एक प्रश्न आपके लिए भी, जैसे कि सभी वीडियो में हम आपसे एक नए प्रश्न पूछते हैं। इस वीडियो का आपके लिए प्रश्न है कि वन्य जीव सप्ताह जो है कब मनाया जाता है? अक्टूबर का पहला सप्ताह, नवंबर का पहला सप्ताह, दिसंबर का पहला सप्ताह या सितंबर का पहला सप्ताह। तो जो हमने यहाँ पर प्रश्न पूछा है ये आज के इस क्लास से ही पूछा है। इसमें हमने स्टार्टिंग में आपको बताया भी था एक प्रश्न के एक्सप्लेनेशन में, अगर आपने ध्यान से सुना होगा तो आप आसानी से इस आंसर को जो है वो बता ले जाएंगे। तो अपना आंसर वीडियो के मेन कमेंट में टाइप करके बताइएगा। लाइव टाइमिंग दो है, दोपहर के तीन बजे और शाम के आठ बजे, तो लाइव आकर भी वीडियो आप देख सकते हैं, प्रश्नों की प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो आज वीडियो में इतना ही रखते हैं। इससे पहले की क्लासेस ना देखी हो तो अलग से प्लेलिस्ट एसएसटी और साइंस दोनों की बनी हुई है सुपर टेट की, उसमें जा करके आप इससे पहले की क्लासेस और प्रश्न जो है वो प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में कुछ नए प्रश्नों के साथ, नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।